नमस्कार, Newstrack के Y.FACTOR में आपका स्वागत है। मैं हूं योगेश मिश्रा। भारत में मुस्लिम लीग नाम की एक पार्टी है। मुस्लिम लीग पाकिस्तान बन जाने के बाद भी भारत में चल रही है। यह आपके लिए थोड़ा आश्चर्यजनक हो सकता है, लेकिन मुस्लिम लीग पार्टी तो छोड़िए, मुस्लिम लीग की सियासत का दौर भी आज हमारी राजनीति में जारी है। उस राजनीतिक दल के नेता को अगर आपको जानना हो तो सिर्फ हैदराबाद की ओर रुख करना होगा। बैरिस्टर ओवैसी उन लोगों में शामिल हैं जो आज भी मुस्लिम लीग की सियासत के ढर्रे को आगे बढ़ा रहे हैं। हालांकि उनके बारे में कई बार यह भी कहा जाता है कि वो भारतीय जनता पार्टी की बी टीम है। पिछले कई चुनाव के नतीजे देखे जाएं तो यह भी तथ्य हाथ लगता है कि जिन जिन जगहों पर उन्होंने अपने अपने कैंडिडेट लड़ाए हैं, उन उन जगहों पर भारतीय जनता पार्टी को जीतने में आसानी रही है। एक बड़ा कॉम्प्लेक्स है ओवैसी के व्यक्तित्व का, पर ओवैसी जिस तरह के बयान देते हैं, जिस तरह की सियासत करते हैं, अल्पसंख्यकों से ऊपर उठने की कोई कोशिश नहीं करते हैं। उनकी पूरी की पूरी पॉलिटिकल पार्टी में आपको अल्पसंख्यक एजेंडा ही नहीं, केवल अल्पसंख्यक लोग भी मिलेंगे। इनका पूरा नाम है asaduddin owaisi. इनका राजनीतिक सफर उन्नीस सौ चौरानवे से शुरू होता है। इन्होंने आंध्र प्रदेश में चार मीनार विधानसभा सीट से पहली बार चुनाव लड़ा और जीतने में कामयाब रहे। यह सीट इनकी पार्टी AIMIM के पास उन्नीस सौ सड़सठ से थी। इसके बाद दो हज़ार चार में ओवैसी हैदराबाद लोकसभा सीट से चुनाव लड़े और अभी तक इसी सीट पर वे अजेय बने हुए हैं। ओवैसी मुस्लिम हितों की बात जोर शोर से करते हैं। यही वजह कि धीरे धीरे वह मुसलमानों के नेता के रूप में उभर रहे हैं। कुछ इसी तरह से मिलता जुलता काम जिन्ना भी किया करते थे। तत्कालीन हैदराबाद के शासक निज़ाम की सरपरस्ती में उन्नीस सौ सत्ताईस में AIMIM की स्थापना हुई थी। यह शुरुआत में एक सामाजिक और धार्मिक संस्था थी, लेकिन बाद में यह राजनीतिक पार्टी के रूप में तब्दील हो गई। इस पार्टी ने मुसलमानों के स्वायत्त भूभाग की मुस्लिम लीग की मांग का समर्थन किया।
यही नहीं, भारत में हैदराबाद के विलय के खिलाफ हिंदुस्तानी फौज से लड़ने वाले राजकारों के सशस्त्र जत्थे से भी AIMIM का रिश्ता रहा। इस संगठन पर उन्नीस सौ सत्तावन में बैन भी लगा। हैदराबाद की लोकसभा सीट पर इस पार्टी का कब्जा उन्नीस सौ चौरासी से है। इतना ही नहीं, हैदराबाद के मेयर सीट पर भी बीते पांच दशकों से यह पार्टी काबिज है। तेलंगाना विधानसभा में उसके सात विधायक हैं, दो विधान परिषद सदस्य हैं। ओवैसी परिवार इस पार्टी को अब कंट्रोल करता है। मुस्लिम समुदाय के भीतर से भी ओवैसी परिवार के खिलाफ आवाज़ें उठी, लेकिन इसकी ताकत बरकरार रही। इस परिवार के पास पार्टी की कमान उन्नीस सौ सत्तावन में तब आई जब इस पार्टी पर से पाबंदी हटी। पाबंदी हटाने का भी कारण यह बना कि इस पार्टी ने आज़ाद हिंदुस्तान की सच्चाई को स्वीकार कर लिया, जिसे वो पहले स्वीकार नहीं करती थी। हैदराबाद में AIMIM की वही पोजीशन रही जो मुंबई में शिवसेना की थी। ओवैसी का जन्म साल उन्नीस सौ उनहत्तर में एक राजनीतिक परिवार में हुआ। उनके दादा अब्दुल वाग ओवैसी ने ऑल इंडिया मंजिल ए इत्तेहादुल मुसलमीन का गठन किया। asaduddin owaisi के पिता सुल्तान सलाहुद्दीन उन्नीस सौ बासठ में आंध्र प्रदेश विधानसभा के लिए चुने गए। उन्नीस सौ चौरासी में पहली बार हैदराबाद से सांसद चुने गए। दो हज़ार चार तक जीतते रहे। दो हज़ार आठ में उनका निधन हो गया। ओवैसी ने दो हज़ार छियानवे में फरहीन से विवाह किया। इनका एक बेटा और पांच बेटियां हैं। ओवैसी ने उस्मानिया विश्वविद्यालय से बीए और लंदन से वकालत की तालीम पाई है। वह पेशे से एक बैरिस्टर हैं। असदुद्दीन को नकीब ए मिल्लत और असद भाई के नाम से भी जाना जाता है। ओवैसी के छोटे भाई बकरुद्दीन ओवैसी तेलंगाना विधानसभा के सदस्य हैं। वहां ये पार्टी का नेतृत्व कर रहे हैं। उनका सबसे छोटा भाई बुरहानुद्दीन ओवैसी इत्तेमाद अखबार का संपादक है। ओवैसी रहते भले हैदराबाद में हैं, उनकी पार्टी का कार्यालय हैदराबाद में हो, लेकिन उत्तर प्रदेश, बिहार, मध्य प्रदेश, राजस्थान जैसे तमाम जगहों पर इनकी पार्टी चुनाव लड़ती है और नतीजे बताते हैं कि जहाँ जहाँ ये थोड़ी भी मजबूती से चुनाव लड़ते हैं वहाँ वहाँ भारतीय जनता पार्टी फ़ायदे में पहुँचती है, उसका उम्मीदवार जीत जाता है। लेकिन पश्चिम बंगाल और बिहार के चुनाव में ओवैसी की यह हकीकत जगजाहिर हो गई कि वे अपने लिए नहीं, सियासत दूसरों के लिए करते हैं। इस बार इतना ही, अगली बार फिर मिलेंगे किसी नए सवाल पर नए ढंग से बात करने के लिए। तब तक के लिए नमस्कार।